नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इंडिया न्यूज में। मैं हूं आपके साथ Kashish Pandey. R R R fame अभिनेता यानी कि रामचरण और उनकी पत्नी उपासना शादी के 11 साल बाद पेरेंट्स बने हैं। दोनों माता-पिता बनने के बाद बेहद खुश हैं और शुक्रवार को उपासना को हैदराबाद के अपोलो अस्पताल से छुट्टी दी गई। इस दौरान अस्पताल के बाहर खास नजारा देखने को मिला। वहीं काफी तादाद में रामचरण के फैंस दिखाई दिए। रामचरण अपनी नन्ही परी को खुद गोद में लेकर बाहर आए और इस दौरान उनकी पत्नी उपासना भी उनके साथ नजर आई। बेटी के पैदा होने के बाद रामचरण और उपासना कितने खुश हैं, इसका अंदाजा आप उनके चेहरों पर आई रौनक से लगा सकते हैं। जी हाँ, दोनों ही अस्पताल से छुट्टी मिलने के बाद बाहर निकलते वक्त बेहद खुश नजर आए और हालांकि फैंस को रामचरण की बेटी की झलक देखने को नहीं मिली। इस दौरान रामचरण और उपासना सफेद रंग की ड्रेस में नजर आए और अपोलो अस्पताल के बाहर रामचरण के फैंस की काफी भीड़ भी जमा हो गई थी। सभी अपने फेवरेट एक्टर और उनकी नन्ही परी की एक झलक पाने के लिए बेताब थे। वहीं बाहर आने के बाद रामचरण ने मीडिया से भी बातचीत की और इस दौरान उन्होंने फैंस का दुआओं और प्यार के लिए शुक्रिया अदा किया। खास बात ये रही कि इस मौके पर जब उनसे सवाल हुआ कि लिटिल मेगा प्रिंसेस किसके ऊपर गई है, इस पर उन्होंने मजाकिया अंदाज में कहा कि मुझ पर गई है। जी हाँ, रामचरण ने सभी फैंस का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि वो अभी बेटी का नाम का खुलासा नहीं करने वाले हैं। उन्होंने कहा कि ट्रेडिशन के मुताबिक वो पैदा होने के 21वें दिन बेटी का नाम का खुलासा करेंगे। उन्होंने कहा कि मैं वैसा ही महसूस कर रहा हूं जैसा दुनिया का हर पिता अपनी बेटी को गोद में लेकर महसूस करता है। तो इस तरह की तमाम गॉसिप्स के लिए, तमाम अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए इंडिया न्यूज के साथ।